हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। तो मैं लक्ष्मी चौहान आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने channel parlour tips and touchup पर। सो यहाँ पर देखिए मैं कर रही हूँ सीटीएम और ये हमारी ब्राइड है। तो किस तरीके से मैंने makeup किया है, पूरा makeup क्या किया है, कैसे किया है और क्या चार्ज रखा है वो मैं पूरा आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो वीडियो में एंड तक बने रहें। सो मैंने यहाँ पर देखिए सीटीएम कर लिया है और मॉइस्चराइज़र लगा लिया है। साथ ही साथ में आपको दिखाई दे रहा होगा मैंने क्या क्या चीज़ कौन सी कौन सी यूज़ करी है। सो, मैंने वाइप्स यूज़ किए हैं, उसके बाद मैंने नॉर्मल रोज़ वाटर यूज़ किया है और क्योंकि सर्दियों में ऑलरेडी स्किन ड्राई होती है तो इसीलिए। और मैंने यूज़ किया है निविया का मॉइस्चराइज़र। और उसके बाद मैं देखिए मैं आईब्रो फिल कर रही हूँ। ये पैलेट है हिलेरी होडा की, इसमें तीन शेड आते हैं। और नॉर्मल मैंने मियोन का ब्रश लिया है जिससे कि मैं इनकी आईब्रो फिल कर रही हूँ। सो ये स्पेशली ब्रश है। उसके बाद में मैंने यहाँ पर रीकोड का लिया है प्राइमर और मैं इनके पूरे फेस पर प्राइमर लगा लूँगी। इस जगह पर थोड़ा सा मेरा कैमरा जो है वो ब्लर हो गया था, तो अच्छे से आप प्राइमर लगा लेंगे पूरे फेस पर। और उसके बाद में मैंने यहाँ पर लगाया है मियोन का ही लगाया है, स्ट्रॉप क्रीम लगाया है मैंने यहाँ पर देखिए मियोन का। इससे क्या है ना थोड़ा सा जो है स्किन पे ग्लो आ जाता है, सॉरी शाइनिंग स्किन हो जाती है, तो वो लगाया है मैंने यहाँ पर इस तरीके से। तो हम लोग टाइम बचाने की कोशिश करते हैं क्योंकि अदर कस्टमर भी होते हैं तो इस चक्कर में। सो, उसके बाद मैंने यहाँ पर की है अच्छे तरीके से मैंने आईब्रो को शेप दे लिया है, शार्प कर लिया है। और उसके बाद में मैंने जो है आइज़ पर लगाया है क्रायोलान जो सुप्रा से आइवरी शेड लगाया है मैंने यहाँ पर, वही सबसे लाइट होता है तो मैंने उसी को लगाया है। अच्छे से आप दोनों आइज़ पर लगा लोगे और थोड़ा सा ऊपर की साइड से भी आईब्रो को जो है एकदम शार्प कर लोगे इस तरीके से जैसे मैं कर रही हूँ। तो देखिए यहाँ पर ये मैंने कर लिया है। इसी तरीके से आप दोनों आइज़ पर कर लोगे। अगर आप बिल्कुल भी makeup नहीं जानते और इस तरीके से आप makeup करो तो बहुत इजीली कर लोगे, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर आप ऊपर की तरफ आपको डर लग रहा है कि कहीं आईब्रो मोटी पतली ना हो जाए तो आप ऊपर की साइड का छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। सो उसके बाद में मैंने वेट ब्यूटी ब्लेंडर से लिया है, बेयर ब्यूटी ब्लेंडर लिया है, उससे मैंने अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लिया है यहाँ पर देखिए आइज़ पर। और उसके बाद मैंने हल्का हल्का सा ऊपर से भी कर लिया है देखिए। उसके बाद में मैंने यहाँ पर लिया है आई मैजिक का लिया है मैंने आई शेडो पैलेट। उसमें से मैंने यहाँ पर जो है ब्राउन कलर लिया है, लाइट लाइट ब्राउन कलर। उसको मैंने अच्छे से आइज़ पर देखिए इस तरीके से पूरी आइज़ पर अच्छे से ऊपर की साइड जो है ब्लेंड कर लिया है। और इस तरीके से देखिए अच्छे से मैं ब्लेंड कर लूँगी पूरी आइज़ पर, दोनों साइड अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए, इक्वल देख लीजिए। अगर आपको लग रहा है कम ज़्यादा है कहीं पर शेड तो आप उस कम ज़्यादा शेड को बराबर कर लीजिए।
सो अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लेंगे। यहाँ पर लगभग मेरा हो गया है। और अब मैं दूसरा शेड लूँगी इसी में से। सो मैंने इसी में से देखिए दूसरा शेड उठाया है जो है एकदम पर्पल कलर टाइप का है, थोड़ा डार्क समझ लीजिए, डार्क पर्पल उसको लिया है और उसको मैंने इस तरीके से अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। ये देखिए इस तरीके से, या फिर आप इस कलर को डार्क पिंक कलर कह सकते हैं। और मैं अच्छे तरीके से इसको ब्लेंड कर लूँगी। हल्का सा मैंने और इसको डार्क किया है क्योंकि ज़्यादा लाइट लग रहा था तो मैंने सोचा ब्राइट है तो ब्राइट को थोड़ा ब्राइट तो दिखना ही चाहिए, तो इसीलिए मैंने इसको और थोड़ा सा हल्का डार्क किया है। और इनकी आइज़ जो है बहुत छोटी है, स्पेस कम है इनकी आइज़ में, और जब और हुडेड आइज़ है, जब भी आँख खुलती है ना तो जो भी makeup है वो पूरा अंदर चला जाता है, दिखाई नहीं देता। जो भी आप लाइनर भी लगा रहे हो ना वो लाइनर तक दिखाई नहीं देगा। सो इस तरीके की इनकी आँखें हैं। तो उसके बाद में मैंने देखिए बाहर की साइड में जो है मैंने डार्क कलर लिया है, डार्क ब्राउन कलर लिया है मैंने बहुत ज़्यादा। सो मैं उसको अच्छे से आउटर कॉर्नर पर इस तरीके से ब्लेंड कर लूँगी हल्का हल्का सा, और ताकि मैं कोशिश कर रही हूँ कि जो आइज़ है इनकी हुडेड आइज़ है जो कि, तो उसको मैं थोड़ा सा हल्का सा नॉर्मल साइज़ दिखा सकूँ। तो उसके बाद में मैंने यहाँ पर हाफ़ कट क्रीज़ की है, उसके लिए भी मैंने आइवरी शेड ही यूज़ किया है क्रायोलान का। और आँखों को पूरा अच्छे से ऐसे खुलवा लीजिए, इससे मुझे पता चला कि इनका कितना ज़्यादा आ रहा है, कितना थोड़ा सा मतलब देखिए क्रीज़ बन के आ रहा है। और जो इनकी क्रीज़ लाइन है उससे मैंने हल्का सा ऊपर तक इनको क्रीज़ दिया है, ताकि जो है जब आँखें खोलें ये तो क्रीज़ जो है वो दिखाई दे हल्का सा, तो इसीलिए सो मैं दोनों आइज़ पर अच्छे तरीके से इस तरीके से इसको लगा लूँगी आइवरी शेड को, ताकि हम इस पर कोई भी शिमरी शेड जो है वो अच्छे से दे सके और अच्छे से दिखाई दे, और आगे से जो है आइस है, जो आँखें हैं वो आगे से थोड़ा बड़ा सा दिखाई दे, इसीलिए। सो अच्छे तरीके से देखिए मैंने यहाँ पर कर लिया है। अब मैं दोनों साइड अच्छे से इस तरीके से पाउडर से जो है सेट कर दूँगी इसको इस तरीके से दोनों आइज़ पर। आप कोई भी लूज़ पाउडर या ट्रांसलूसेंट पाउडर लेके इसको सेट कर सकते हो। तो मैंने इस तरीके से सेट कर दिया है। उसके बाद में मैंने यहाँ पर गोल्डन कलर का शिमर लिया है और पहले मैंने ब्रश को अपने ब्रश में, जो मैं ब्रश यूज़ कर रही हूँ फ्लैट ब्रश, उसमें मैंने पहले हल्का सा स्प्रे कर लिया था, जो सेटिंग स्प्रे होता है वो हल्का सा करने के बाद फिर मैंने शेड को उठाया, शिमरी शेड को गोल्डन कलर के, और फिर मैंने उसको इस तरीके से लगाया है। इससे क्या है, जो आई makeup है वो लॉन्ग लास्टिंग रहेगा और बिल्कुल भी क्रीज़ नहीं पड़ेगा आंखों पर, तो इसीलिए। सो मैं सेंटर सेंटर में दोनों आइज़ पर देखिए ये गोल्डन शेड दे लूँगी इस तरीके से। और जब आप आंखें बंद कर रहे हो तो आपको दिख भी रहा है कि हाँ makeup है, लेकिन जैसे ही आंखें खोलोगे ना वैसे ही बिल्कुल ही makeup छुप रहा है, बिल्कुल छुप रहा है, पता ही नहीं चल रहा, इस तरीके की आइज़ है।
तो हमने थोड़ा बहुत मेकअप दिखाने के लिए हल्का सा ऊपर ऊपर तक हम लेके गए हैं जो क्रीज़ है उसको। तो देखिए, और उसके बाद मैंने इनर कॉर्नर पर बिल्कुल लाइट शेड दिया है, बिल्कुल लाइट शेड, ताकि एकदम वाइटर समझ लीजिए, वाइटर शेड दिया है ताकि जो आइज़ है वो बड़ी दिखाई दे। मैंने आपको बताया, हम कोशिश करेंगे कि आँखों को बड़ी दिखा सके, तो इसीलिए। तो देखिए इस तरीके से मैंने इनर कॉर्नर पर दोनों साइड बिल्कुल वाइटर शेड दिया है। इस तरीके से देखिए हो गया यहाँ पर डन। और अब हम जो है हल्का सा शिमर और यूज़ करेंगे, जो नॉर्मल शिमर होता है वो। उससे पहले मैंने हल्का सा इस तरीके से ब्लेंड कर लिया है। ये देखिए बाहर से नॉर्मल ब्रश आप ले लीजिए, उसको नॉर्मल तरीके से ब्लेंड कर लीजिए, उसमें आपको शेड उठाने की कोई ज़रूरत नहीं है। अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे ताकि कोई भी हार्श लाइन दिखाई ना दे। तो यहाँ पर देखिए मैंने हल्का सा पहले ग्लू लगाया है और उसके बाद में ग्लू मतलब नॉर्मल <laughs> ग्लू नहीं, जो शिमर का जो ग्लू आता है वो मैंने लगाया है पिगमेंटेशन के लिए। और उसके बाद मैंने हल्का सा जो आई बॉल होती है उसी के ऊपर देखिए इस तरीके से गोल्ड कलर का शिमर लगाया है। इस तरीके से पहले मैं ग्लू लगा रही हूँ हल्का हल्का सा जो आई बॉल है उसी के ऊपर, और अब मैं इसके ऊपर ही लगाऊँगी जो है शिमर। सो अच्छे तरीके से आप लगा लेंगे, जैसा भी आप, अगर कोई नहीं भी लगवाना चाहता तो आप कोशिश करोगे कि उसको ना लगाए। अगर कोई नहीं लगवाना चाहता तो, क्योंकि बहुत से लोगों को ज़्यादा चमकीला चमकीला पसंद भी नहीं होता है, पर फिर भी मैंने बहुत ही लाइट लगाया है, बहुत ही हल्का सा, ज़्यादा नहीं लगाया है। और बहुत ज़्यादा जो चमकीले होते हैं वो मेरे पास है भी नहीं, मैंने रखे नहीं है क्योंकि मैं पर्सनली पसंद नहीं करती हूँ असल में, इसलिए। सो, उसके बाद में आपको इस तरीके से एक्सेस जो भी है वो क्लीन कर देंगे, इस तरीके से आई बड्स की हेल्प से कर लेंगे या फिर आप टिश्यू की हेल्प से भी कर सकते हो, जैसे भी आप कंफर्टेबल हो आप उस तरीके से कर लीजिए। उसके बाद में मैंने यहाँ पर लगाया है three zero three colour corrector लगाया है मैंने यहाँ पर, ये भी क्रायोलान सुप्रा पैलेट से है। सो देखिए, और ये आज जो ब्लेंडर मैं यूज़ कर रही हूँ ये आई मैजिक का ब्लेंडर है, मुझे बहुत अच्छा लगा, इतनी जल्दी ब्लेंड कर रहा था ना ये, बहुत ज़्यादा जल्दी, और इतना सॉफ्ट ब्लेंडर है बहुत ही, तो मुझे बहुत अच्छा लगा ये ब्लेंडर। और देखिए फटाफट से बस हल्का हल्का सा आपको प्रेस करना था और बस इतने में ही अच्छे से ब्लेंड कर दे रहा था, बिल्कुल भी आपको रफ़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ रही थी। सो पहले मैंने अच्छे से जो है थ्री ज़ीरो थ्री ब्लेंड कर लिया है फेस पर जहाँ भी डार्क सर्कल थे। उसके बाद मैंने इन्हीं के शेड का देखिए, बिल्कुल इन्हीं के शेड का मैंने लिया है यहाँ पर कंसीलर, ये भी मैंने क्रायोलान सुप्रा पैलेट से ही लिया है क्योंकि अब सर्दियाँ आ गई हैं तो आपको जो है सुप्रा पैलेट ही यूज़ करना है कि ताकि फेस ड्राई ना हो, इसीलिए। तो मैंने अच्छे तरीके से देखिए इनको इस पूरे फेस पर ब्लेंड कर लूँगी मैं आइज़ के अराउंड चारों तरफ। उसके बाद में मैंने पीएससी का फाउंडेशन लिया है और मैंने इनके शेड का इन, इनके शेड के हिसाब से फाउंडेशन लिया है।
सो, मैंने एक कोट जो है यहाँ पर पीएससी के फाउंडेशन का किया है। अच्छे से मैंने पूरे फेस पर ब्लेंड कर दिया है। उसके बाद में मैंने यहाँ पर इनके जो फाउंडेशन है, जो शेड मैंने फाउंडेशन का लगाया, उससे हल्का सा लाइट मतलब टू टू टोन लाइट करके मैंने बिल्कुल फेयर में नहीं जाके थोड़ा थोड़ा लाइट करके नॉर्मल और वो मैंने फॉर एवर फिफ्टी टू का जो है लिया है यहाँ पर कंसीलर और उसको मैं हाईलाइटर कंसीलर जो होता है वो और उसको मैं अच्छे तरीके से ब्लेंड कर दूँगी यहाँ पर। तो अच्छे से लगा लेंगे पहले अच्छे तरीके से जो भी हमारे हाईलाइटर पॉइंट होते हैं वहाँ पर। और उसके बाद में आपको ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से जो है बिल्कुल लाइटली आपको इसको ब्लेंड कर देना है। सो, यहाँ पर देखिए इस तरीके से आपको कभी भी आपको घिसना नहीं होता है ब्लेंडर को ये बात हमेशा ध्यान रखनी है। और ब्लेंडर हमेशा ही पानी में पानी में अच्छे से आप उसको स्क्वीज़ कर लीजिए निचोड़ लीजिए पानी में डाल के। और उसके बाद में ही आपको अच्छे से उसका पूरा पानी निकाल के और फिर आपको उसको यूज़ करना है। वो बहुत अच्छे से ब्लेंड करेगा और आपका जो makeup है वो भी लॉन्ग लास्टिंग ही रहता है। थोड़ा सा आप अपने ब्लेंडर पर जब भी आप ये ब्लेंड कर रहे हो कंसीलर वगैरह या फाउंडेशन तो हल्का सा आप इस पर सेटिंग स्प्रे यूज़ कर सकते हो। उससे आपका जो makeup है वो लॉक हो जाएगा और बहुत अच्छे तरीके से लॉन्गली चलेगा। सो मैंने यहाँ पर यूज़ किया है ट्रांसलूसेंट पाउडर और बहुत ही हल्का करेंगे। बिल्कुल हल्का। सॉरी, मैंने यहाँ पर शुगर का बनाना पाउडर यूज़ किया है और जो हल्का सा जो है ये येलो टोन पे होता है तो नॉर्मल स्किन के लिए बहुत अच्छा रहता है। तो मैंने वही यूज़ किया है, देखिए इस तरीके से। और बहुत ही लाइट लाइट ही यूज़ किया है, मैंने ज़्यादा यूज़ नहीं किया है because of सर्दी है और सर्दी में जो है स्किन ऑलरेडी ड्राई हो जाती है। अगर आप ज़्यादा पाउडर यूज़ करोगे तो फिर और ज़्यादा ड्राई हो जाएगा फेस तो इसीलिए मैंने हल्का हल्का सा ही यूज़ किया है, बस ओनली उसको सेट करने के लिए। तो मैं पूरे फेस पर इक्वली पूरे फेस पर लगा लूँगी और नेक पर भी आपको लगा लेना है। सो, उसके बाद में मैंने यहाँ पर किया है ब्राउन्जिंग तो मैं हल्के हल्के सी करूँगी ब्राउन्जिंग बहुत ज़्यादा मैंने ब्राउन्जिंग भी नहीं की है। आप चाहो तो इस इस जगह पर आप कॉन्टोर भी कर सकते हो क्योंकि सर्दियाँ हैं सर्दियों में आप इजीली कॉन्टोर कर सकते हो। सो, बस मैंने यहाँ पर हल्का हल्का सा ब्राउज़र किया है। आपको देख रहा होगा मैं कहाँ कहाँ कर रही हूँ वो भी आप अच्छे से देख लीजिए। मैंने जो है चिन एरिया पर किया है, उसके बाद मैंने हल्का सा फोरहेड पर भी किया है, क्योंकि बहुत बार क्या होता है आपको दिखता होगा कि जो माथे के ऊपर की साइड जो होती है ना, वो एकदम वाइट दिखाई देती है और अलग से पता चलता है। तो इसीलिए आप हल्का हल्का सा इस तरीके से करोगे ना तो बिल्कुल भी अलग सा फील नहीं होगा और अच्छा सा ही दिखेगा। उसके बाद मैंने देखिए यहाँ पर चीक्स के नीचे जो हमारी जॉ लाइन होती है, वहाँ पर मैंने ब्राउजिंग की है और मैं हल्की सी जो है नोज़ को कट करने की कोशिश करूँगी इस तरीके से। और हल्के से ब्राउजिंग कर, करके इस तरीके से देखिए बहुत शार्प करने की कोशिश कर रही हूँ मैं। अच्छे से हम कर लेंगे तो ऑलमोस्ट हमारा makeup हो गया है डन।
सो, उसके बाद में मैंने यहाँ पर यूज़ किया है ब्लश। तो मैं अच्छे तरीके से दोनों चीक्स पर और हल्का सा नोज़ पर ब्लश अच्छे से लगा लूँगी इस तरीके से। और बहुत ज़्यादा ब्लश मैंने नहीं लिया है, हल्का हल्का सा ही लिया है। मैं कभी भी मेकअप को ओवर करने की कोशिश मत कीजिए, क्योंकि ज़्यादा चमकीला चटक सा मेकअप हो जाता है, आपने देखा होगा, आपको पर्सनली खुद भी पसंद नहीं आएगा अगर आप अच्छे मेकअप कर लेते हो और अगर आपको अच्छा मेकअप अच्छा लगता है तो। तो आप हल्का हल्का सा ही रखिए, क्योंकि बहुत बार मैंने देखा है, नॉर्मली मैंने अपने आसपास के एरिया में शादियाँ देखी हैं, वहाँ पर मैंने देखा है कि बहुत ज़्यादा लाल गाल जो है बहुत पिंक कर देते हैं या फिर बहुत ज़्यादा लाल कर देते हैं, तो वो अच्छा नहीं लगता है, तो इसीलिए। सो उसके बाद में मैंने यहाँ पर काजल यूज़ किया है और यहाँ पर मैं वाइट काजल यूज़ कर रही हूँ। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया है कि जो इनका जो फेस सॉरी इनकी जो आइज़ है वो काफ़ी छोटी है, तो इसीलिए मैंने इनको जो है ब्लैक काजल नहीं दिया है और बस मैं यहाँ पर वाइट काजल यूज़ कर रही हूँ। उसके बाद मैंने यहाँ पर लगाया है लाइनर। सो ये मैंने मेबलिन का लाइनर यूज़ किया है। आपके पास जो भी लाइनर हो आप वो यूज़ कर सकते हो, मुझे अच्छा लगता है मेबलिन का लाइनर, तो इसीलिए मैंने मेबलिन का लाइनर लिया है। तो उसी को मैं अच्छे तरीके से पूरे आइज़ पर इस तरीके से, बहुत ही पेशेंस का काम होता है लाइनर लगाना। मुझे दो ही चीज़ें पूरे मेकअप में हार्ड लगती हैं और वो होती है एक लाइनर और एक लिपस्टिक, बस। बाकी तो सारा बहुत जल्दी हो जाता है, बस इसमें ही थोड़ा सा मुझे पेशेंस से काम करना होता है कि ज़रा सा भी इधर से उधर हुआ कि आपके लिए एक काम और बढ़ जाएगा, तो इसीलिए। उसके बाद में जो शेड मैंने इनको ऊपर आई पर दिया है, वही शेड मैंने इनको नीचे आ, नीचे की साइड भी हल्का हल्का सा दिया है। काजल मैंने बिल्कुल ही नहीं लगाया है ताकि इनकी आइज़ जो है वो और छोटी सी ना लगे, इसीलिए मैंने काजल नीचे की साइड दिया ही नहीं है, इनको सिर्फ वाइट काजल लगाया है। उसके बाद में मैंने यहाँ पर देखिए मेबलिन का ही मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ मस्कारा, तो अच्छे तरीके से मैं मस्कारा यूज़ कर लूँगी। और मैं हमेशा ही मस्कारा जो है मैं पीछे खड़े होकर यूज़ करती हूँ और बहुत अच्छे से लग भी जाता है, तो इसीलिए। उसके बाद मैंने यहाँ पर जो है अच्छे तरीके से मैंने लिप्स को लिप लाइनर लगा लिया है अच्छे तरीके से। सो बस अच्छे तरीके से पेशेंस के साथ में आप लाइन ड्रॉ कर लेंगे सही तरीके से। और मुझे बिल्कुल भी इनके लिप्स को छोटा बड़ा करने की ज़रूरत में नहीं पड़ी थी क्योंकि अच्छे सही थे, तो कुछ भी करना नहीं पड़ता। अगर किसी के लिप्स छोटे हैं तो आप थोड़ा सा बड़ा करने के लिए आप बड़ा कर सकते हो उनको, और अगर किसी के ज़्यादा बड़े हैं तो आप उनको छोटा भी कर सकते हो। सो, मुझे ऐसा कुछ नहीं करना पड़ा और बस अच्छे तरीके से मैंने पूरे फेस सॉरी पूरे फेस पर में हल्का सा लिप्स पर <laughs> मैंने जो है लिपस्टिक लगा दी है। बस अच्छे तरीके से ये देखिए, मैंने बहुत ज़्यादा डार्क कलर की लिपस्टिक नहीं लगाई है, हल्का सा मैंने मतलब बहुत डार्क नहीं और बहुत लाइट नहीं, जो मीडियम कलर की लिपस्टिक है वही मैंने लगाया, लगाई है यहाँ पर। सो देखिए कंप्लीट हो गया है लुक। और अभी तक इनका लहंगा नहीं आया था और असल में हम लोगों को इनके लहंगे का कलर भी नहीं पता था कि इनके लहंगे का कलर क्या है। बस मेकअप कर दिया था क्योंकि लेट हो जाते फिर बहुत ज़्यादा। और जब इनका लहंगा आया था तब साढ़े नौ के समथिंग टाइम हो गया था, तब तक पूरा मेकअप हो गया था, हेयर स्टाइल हो गई थी, उसके बाद ही इनका लहंगा आया था। और उस बीच में हमको और भी मेकअप भी करने थे और और अदर काम भी हो जाते हैं, बीच बीच में कस्टमर भी आते रहते हैं। सो वो काफ़ी ज़्यादा सारक था कल, तो वो सो हमने यहाँ पर कर दिया है हाईलाइटिंग, हाइलाइटर लगा दिया है। देखिए मैं अच्छे से पूरे जो है हाइलाइटर पॉइंट पर लगा दूँगी, फोरहेड पर, दोनों चीक्स पर और नोज़ पर, चिन पर, सो अच्छे तरीके से। और उसके बाद मैंने यहाँ पर यूज़ की है आईलैशेस। तो ये आईलैशेस जो मैं लगा रही हूँ ये है आई मैजिक की ज़ीरो सिक्स करके आता है, वो मैंने पूरा बॉक्स लिया है, वही मैं इनको लगा रही हूँ, अच्छा है। सो उसके बाद मैंने यहाँ पर ये फॉरएवर फिफ्टी टू का स्प्रे यूज़ किया था और मेकअप हो गया है डन। बिंदी लगा के हमने मेकअप को कर दिया है finish. So final look. So कैसा लगा आपको मेरा फाइनल लुक देख लीजिए, हमारी ब्राइड रेडी कैसी लग रही थी। सो, अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ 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 चैनल को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा। बाय, राधे राधे।